हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त, स्वागत है आपको बेस्ट केयर आफ प्रेग्नेंसी में। फ्रेंड्स, हमें बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो बहुत लंबे समय से प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं, बट वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं। वो बताते हैं कि उनकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल है, सब कुछ एकदम ठीक है, बहुत सारे टेस्ट उन्होंने करवा लिए, सब ठीक है, लेकिन इसके बाद भी वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच ज़रूरी बातें बताने जा रहे हैं जिसकी वजह से गर्भधारण करना मुश्किल होता है। अगर आप इन चीज़ों में सुधार कर लेते हैं तो आप आसानी से गर्भवती हो सकती हैं, क्योंकि जाने अनजाने आपको नहीं पता कि क्या प्रॉब्लम है, इस वजह से हम गर्भधारण नहीं कर पा रहे हैं। आप समझते हैं कि हमने टेस्ट करा लिया, सारे टेस्ट तो नॉर्मल है, फिर क्या प्रॉब्लम है कि हमसे गर्भधारण नहीं हो रहा है। तो वही पांच बातें आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। आप भी नोटिस करें कि इनमें से कोई एक पॉइंट है जो आपके साथ मैच कर रहा है, अगर मैच कर रहा है तो इस वजह से आपका गर्भधारण नहीं हो रहा है। उसे ठीक करें जिससे कि आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट हो सकें। पहली जो बात होती है कि पीरियड्स, आपके पीरियड्स का ठीक होना बेहद ज़रूरी है, समय से आना बहुत ज़रूरी है, पीरियड्स में ब्लड का फ्लो होना सही ज़रूरी है। अगर पीरियड्स आपके समय से नहीं आते, अप डाउन है, कभी आगे आ गए कभी पीछे आ गए, या फिर पीरियड्स में ब्लीडिंग ठीक नहीं, या फिर पीरियड्स बहुत ज़्यादा इरेगुलर हैं, या फिर जब आप दवाई खा रहे हैं तभी पीरियड्स आ रहे हैं, दवाई नहीं खा रहे तो पीरियड्स नहीं आ रहे हैं। अगर इस तरह की समस्या है तो प्रेगनेंसी कंसीव करना बेहद मुश्किल है, क्योंकि प्रेग्नेंट होने के लिए किसी भी लड़की का पीरियड्स का रेगुलर होना बेहद आवश्यक है। तो अपने पीरियड्स पे फोकस करें, उनको ठीक करें। अगर सही नहीं है तो हिमालय की हर्बल ईवी केयर सिरप आती है, उसे ले आएँ, एक महीने पी डालें, आपके पीरियड्स बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। दूसरी टिप कि आपका ओवल्यूशन, आपका ओवल्यूशन टाइम आपको पता होना बेहद ज़रूरी है। जो महिलाएं अपने ओवल्यूशन टाइम से वाकिफ़ होती हैं वो जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं। अगर आपके पीरियड्स दस दिन ऊपर नीचे होते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपका ओवल्यूशन टाइम भी डिस्टर्ब हो जाएगा, वो भी फिर ऊपर नीचे हो जाएगा। और ओवल्यूशन टाइम को इसलिए इतना महत्व दिया जाता है क्योंकि इन ये छः दिन का समय लेके चला जाता है कि छः दिन का ओवल्यूशन टाइम होता है, इसमें से कोई एक दिन होगा जब एग रिलीज़ होगा, तो रिलेशन आप बनाएंगे तो एग और स्पर्म का मीट होगा और प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। लेकिन जब ओवुलेशन टाइम आपको सही से पता ही नहीं होगा तो वो दिन पास आउट हो जाएंगे या फिर ऊपर नीचे हो जाएंगे। कोई एक दिन था जो जिस दिन एग रिलीज़ होना था वो एक एग का टाइम निकल गया और आप रिलेशन नहीं बना पाए, तो इस वजह से प्रेगनेंसी भी कंसीव नहीं हो पाती है। तो अपने पीरियड्स को जब आप ठीक रखेंगे तो आपका ओवुलेशन टाइम भी सही से होगा, आपको पता होगा कब होगा ओवुलेशन और आप उस टाइम पे रिलेशन बनाएंगे। और रिलेशन बनाने के बाद कुछ खास ट्रिक्स और टिप्स होती हैं, उन्हें फॉलो करनी होती है, इससे आप जल्द से जल्द गर्भधारण कर लेंगे।
तीसरी जो बात है स्ट्रेसफुल लाइफ। आजकल महिलाओं की भी, चाहे वो वर्किंग हो चाहे वो घर पे रहती हों, उनकी भी लाइफ बेहद स्ट्रेसफुल है। वो एक तो अगर बच्चे नहीं हो रहे तो उनको उसकी बहुत ज़्यादा टेंशन होती है कि हमें क्यों नहीं हो रहे। अगर वो वर्किंग है तो उन्हें घर से बाहर तक की भी टेंशन होती है कि ऐसा क्यों हो रहा है। इस वजह से वो उतना ज़्यादा खुद को अपनी बॉडी के लिए टाइम दे नहीं पाती और स्ट्रेस का जो हार्मोन होता है वो प्रेगनेंसी के हार्मोन्स को सप्रेस करता है, रोकता है, उन्हें बढ़ने नहीं देता बॉडी में। इस वजह से भी आप कई बार ट्राई करते हैं, बहुत सारे अटैम्प्ट करते हैं, लेकिन फिर फिर भी आप गर्भधारण नहीं कर पाते। उसका रीज़न यही है कि आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। आप स्ट्रेस कम कर दीजिए, प्रेगनेंसी के हार्मोन अपने आप आपकी बॉडी में बढ़ने लगेंगे, क्योंकि स्ट्रेस ही है जो आपकी प्रेगनेंसी को कंसीव नहीं होने दे रहा है। तो थोड़ा खुश रहिए, अपने लिए समय निकालिए, खुद को समय दीजिए, तो इससे आप जल्द से जल्द गर्भधारण भी कर पाएंगी। चौथी जो टिप है आपके खान पान का। महिलाएं अक्सर अपने घर में अपने फैमिली मेम्बर्स के खान पान का तो बहुत ध्यान रखती हैं, लेकिन वो अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाती हैं, जबकि आपको सबसे ज़्यादा अच्छे खान पान की ज़रूरत है, अच्छी हेल्दी डाइट की ज़रूरत है। क्योंकि आपकी, आप हैं, अगर आप प्रेग्नेंट होंगी, हेल्दी बेबी होगा, हेल्दी प्रेगनेंसी होगी, हेल्दी डिलीवरी होगी, सब कुछ जब हेल्दी होगा तभी आपकी फैमिली अच्छे से ग्रोथ करेगी। अगर आप अपने ऊपर ध्यान नहीं देंगी, अगर आपकी अच्छी डाइट नहीं होगी तो हो सकता है आपके अंडे की क्वालिटी अच्छी ना हो। आप अगर अच्छी डाइट नहीं लेंगी तो आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम अच्छा नहीं होगा, मजबूत नहीं होगा। हेल्दी औरत के ही अंदर हेल्दी प्रेगनेंसी ग्रोथ करती है। अगर आप कमज़ोर होंगी, शारीरिक रूप से कमज़ोर हैं, आप मानसिक रूप से कमज़ोर हैं, या फिर आप बहुत जल्दी जल्दी थक जाती हैं काम कर कर के, आपको वीकनेस बनी रहती है, तो ऐसे कंडीशन में आप कैसे प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हैं। अगर कंसीव कर भी लेंगी बाय चांस तो उस प्रेगनेंसी में भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होंगे। तो इसलिए अपने ऊपर ध्यान दीजिए, अपनी डाइट को बेहतर बनाइए, बहुत अच्छा बनाइए कि आपको कभी भी किसी तरह की वीकनेस, कमज़ोरी, सर दर्द, कमर दर्द, आए दिन बुखार हो जाना, काम में मन ना लगना, थकान हो जाना, ये सब कमज़ोर होने के निशानियाँ होती हैं। तो अपने आप को अंदरूनी शारीरिक रूप से मजबूत बनाएं। आप जितनी मजबूत होंगी, जितनी हेल्दी होंगी, प्रेगनेंसी कंसीव करना आपके लिए चुटकियों का खेल होगा। तो अपनी डाइट पे अच्छा ध्यान दीजिए, डेली डेयरी फ्रूट्स लीजिए, दूध है, दही है, पनीर है, ग्रीन वेजीज़ हैं, ड्राई फ्रूट्स अपनी डाइट में शामिल करिए, जूस लीजिए। इन सब चीज़ों को आप शामिल करेंगे तो आप शारीरिक रूप से मजबूत भी होंगे और जल्द से जल्द प्रेगनेंसी भी कंसीव हो जाएगी।
उसके बाद पांचवी जो टिप है, जो लोग महिलाएं हैं वो क्या करती हैं कि उनको कई बार हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, लेकिन वो समझ नहीं पाती हैं। वो सारे टेस्ट करा लेती हैं कि हाँ ठीक है, हमने अल्ट्रासाउंड करा लिया, सब कुछ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एग का साइज भी ठीक है, लेकिन एक बार आप अपने हार्मोन्स टेस्ट करवाइए। हार्मोन्स में क्या होता है कि आपको हो सकता है कि थायराइड हो, पीसीओडी हो, पीसीओएस हो, या फिर ओवेरियन सिस्ट है आपको, या कुछ और प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप गर्भवती नहीं हो पा रही हैं। ये सिम्टम्स अगर हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं तो ये सिम्टम्स आपके पीरियड्स पे दिखते हैं। आपके पीरियड्स का इरेगुलर हो जाना, समय से ना आना, या आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आना, या अचानक से वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाना या कम हो जाना। हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं तो उसका असर आपकी बॉडी पे दिखाई देता है। बॉडी में हेयर ग्रोथ ज़्यादा हो जाना, इस टाइप की चीज़ें होने लगती हैं। अगर आपको भी इस तरह के सिम्टम्स दिखने शुरू हो जाएं तो आप समझ लीजिए कि आपको किसी तरह का हार्मोनल इम्बैलेंस है। आप ब्लड टेस्ट कराइए, अपना डॉक्टर से कंसल्ट करिए, उस फिर उसके बाद कंफर्म होगा कि आपको हार्मोनल इम्बैलेंस है या नहीं। क्योंकि अगर हार्मोनल इम्बैलेंस होता है महिलाओं में तो भी उन्हें प्रेगनेंसी कंसीव करने में बेहद दिक्कत होती है। और जो लास्ट रीज़न होता है प्रेगनेंसी ना कंसीव होने का कि या तो महिला की एग की क्वालिटी अच्छी नहीं है या तो फिर पुरुष के स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो जब भी आप टेस्ट कराएं, आप दोनों लोग अपना टेस्ट करवाएं, हस्बैंड का भी कराएं, अपना भी कराएं। अगर एग की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो उसे आप अपनी डाइट से ही ठीक कर सकती हैं। उसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको डेली हरी वेजिटेबल्स लेनी है, जितनी भी ग्रीन्स पत्तेदार सब्जियां आती हैं आपको वो खाना है। आपको अपनी डाइट में ड्राई फ्रूट्स शामिल करने हैं। अगर आप अपनी डाइट अच्छी कर लेंगे तो आपके एग की क्वालिटी ऑटोमेटिकली ही अच्छी हो जाएगी। और आपके हस्बैंड के अगर स्पर्म काउंट कम है, उनकी भी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो इस तरीके से इस डाइट से उनके भी स्पर्म क्वालिटी और काउंट दोनों बढ़ जाएंगे। तो ये ख़ास रीज़न्स होते हैं महिलाओं में इनफर्टिलिटी के, प्रेगनेंसी कंसीव ना हो पाने के। आपके साथ इनमें से क्या रीज़न है फाइंड आउट करिए। अगर कोई रीज़न आपके साथ भी मैच करता है तो उसको ठीक करिए। उसके बाद आप बहुत जल्दी और बहुत आसानी से प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हैं। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस स्ट्रेस का लेवल अपने कम रखिए। जब आपकी बॉडी से स्ट्रेस के हार्मोन्स कम होंगे तब आप ऑटोमेटिकली प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगी। तो ये वीडियो था ख़ास आप सभी के लिए, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते थे कि मैम हम प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रहे, हम क्या करें। तो आप ये रीज़न देखिए, इन्हें ठीक करिए, आप बहुत जल्दी गर्भधारण नहीं कर पाएंगी। और अगर कुछ और आपको पूछना है या कोई और प्रॉब्लम है आपकी तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई भी आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में नई और ख़ास जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.